हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart engineer पर। मेरा नाम है राधे, मैं आज SURVEYING सब्जेक्ट से gps चैप्टर के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्द से जल्द subscribe कर दीजिए और पास में रहे Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए कि ऐसे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स, अगर इंजीनियरिंग फील्ड से भी अपडेट लेना चाहते हो तो आप हमारे Instagram पेज के साथ ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर नीचे मेंशन किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं GLOBAL POSITIONING SYSTEM। जी हाँ फ्रेंड्स, यह एक नया चैप्टर है और इसकी मदद से हम किस तरह से यहाँ पर SURVEYING कर पाते हैं आज हम इसके बारे में जानेंगे। और फ्रेंड्स साथ ही साथ हम जानेंगे कि GLOBAL POSITIONING SYSTEM का क्या कुछ एक्स्ट्रा यूज में लिया जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर मैं ये नाम बोल रहा हूँ तो यह नाम आपको अच्छी तरह से पता होगा, क्योंकि फ्रेंड्स हम इसका ज़्यादातर रूप में उपयोग में लेते हैं। किस तरह से फ्रेंड्स, मान लेते हैं कि अगर हमें कहीं डायरेक्शन जानना हो, मतलब कि किसी भी चीज़ का लोकेशन जानना हो कि मैं अगर उस एरिया में नया हूँ, मान लेता हूँ मैं बाई चांस मुंबई में नया गया और मेरे को अगर अंधेरी ईस्ट में जाना हो, तो फ्रेंड्स अंधेरी ईस्ट के लिए मुझे अगर स्टेशन से उसका लोकेशन चाहिए, मुंबई सेंट्रल स्टेशन से, तो फ्रेंड्स मैं वहाँ पर लोकेशन अगर फ़ोन के अंदर डालता हूँ, जी हाँ GPS रहता है, प्रोवाइड किया जाता है मैप करके, तो फ्रेंड्स अगर मैं उसके अंदर लोकेशन डालता हूँ तो मेरे को एग्जैक्ट लोकेशन मेरा तो पता चलेगा और साथ ही साथ मुझे कहाँ पर जाना है उसका डायरेक्शन फॉर्म में भी मुझे पता चलेगा। तो फ्रेंड्स ये इस तरह से किस तरह से ये यूज़ में लिया जाता है और किस तरह से हमें पोजिशन बता देता है, इसका क्या फंक्शन है, या बेसिकली तौर पर मैं कहूँ तो ये सैटेलाइट से यह प्रोवाइड किया जाता है। सारी सिग्नल है जो भी हमें सैटेलाइट है हमारी पोजीशनों को यहाँ पर कैचअप करके हमें बताती हैं कि हम कहाँ पर है और हमारी दूरी कहाँ पर है, हमें जहाँ पर जाना है। तो फ्रेंड्स किस तरह से सैटेलाइट से वर्क करता है इसके लिए हम जानेंगे सैटेलाइट को भी, और फ्रेंड्स ये gps क्या है इसको भी हम अच्छी तरह से पहले जान लेते हैं। साथ ही साथ हम जाएंगे आज स्पेस में भी और सीखेंगे। जी हाँ, मानता हूँ मैं आपको नहीं लेकर जा सकता, लेकिन आपकी नज़रों को और आपको विजुअलाइजेशन को मैं स्पेस में जरूर ले जाने की कोशिश करूंगा। मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से इस वीडियो को डिजाइन किया है। तो, तो फ्रेंड्स इसकी थियरी क्या कहती है, तो थियरी की मदद से भी देख लेते हैं। जी हाँ, तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कहता है कि GLOBAL POSITIONING SYSTEM is a technique by which the location of any objects, its velocity, direction and time can be known precisely at any time. Example during day and night, whether the object is on the ground. मतलब फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो GLOBAL POSITIONING SYSTEM या टेक्निक या लोकेशन बताने का काम करता है किसकी मदद से, तो फ्रेंड्स इसके लिए हमें वेलोसिटी चाहिए। जी हाँ, ये जो हमारा वेलोसिटी बोल रहा है तो वेलोसिटी चाहिए और डायरेक्शन चाहिए, साथ ही साथ हमें टाइम। जी हाँ फ्रेंड्स, मतलब कि ये हमें वेलोसिटी बताता है, मतलब कि हमारा एक वेलोसिटी डायरेक्शन बताने का भी काम करता है और साथ ही साथ टाइम भी, मतलब कि यह ये इसकी मदद से हमें इसकी मदद से ये भी पता चल जाएगा कि क्या एक्चुअल में टाइम हो रहा है वो, मतलब एक्चुअल हमारा टाइम क्या चल रहा है वो, और इसके बाद ये डायरेक्शन बताने का काम करता है, जैसे कि मैंने बताया आपको उदाहरण देकर के पहले ही मुंबई वाला। और फ्रेंड्स साथ ही साथ फ्रेंड्स वेलोसिटी भी बताने का काम करता है कि कितनी गति के साथ यहाँ पर वो घूम रही है, जी हाँ, और कितने वेलोसिटी के साथ यहाँ पर प्रकाश जा रहा है, सारा काम बताने का काम ये हमारा GPS Positioning System मतलब कि GLOBAL POSITIONING SYSTEM करता है। और साथ ही साथ फ्रेंड्स यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया है कि ड्यूरिंग डे एंड नाइट, मतलब कि फ्रेंड्स हमारे यहाँ पर रात कब होता है, दिन कब होता है, ये क्या बताने का काम करता है, ये GPS ही बताने का काम करता है कि हमारा रात कब हुआ और दिन कब हुआ। और साथ ही साथ फ्रेंड्स हमारा वेदर क्या चल रहा है, ठंडी कब आई, गर्मी कब आई, ये तो हम पता लगा लेते हैं कैलेंडर के हिसाब से। लेकिन फ्रेंड्स कभी-कभी हमारा मौसम चेंज होता है, तो वह भी यह चेंज होने वाला मौसम जो भविष्यवाणी होती है तो वो फ्रेंड्स कोई भविष्यवाणी नहीं रहती, वह एक टेक्निकल टर्म पे ही आधार रहता है जो हमारा GLOBAL POSITIONING SYSTEM ही बताने का काम करता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा है कि the object is on the ground, मतलब कि फ्रेंड्स जो हमारा ऑन द ग्राउंड मतलब कि जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है, लाइक अ ह्यूमन हो या फिर कोई भी गाड़ी हो, वाहन हो, मतलब लाइक अ ये जितने भी हमारे इंस्ट्रूमेंट हैं उन सभी का यहाँ पर पोजीशन जानने के लिए भी हम यहाँ पर GPS का उपयोग करते हैं। और इसके साथ मैं अगर एक उदाहरण देना चाहूँगा तो आपने परमाणु पिक्चर देखा होगा, जी हाँ, तो उसके अंदर जब यहाँ पर जो वर्क होता है उसको भी यहाँ पर प्रिसाइजली बता देता है हमारा यहाँ पर सैटेलाइट। जी हाँ, मतलब कि सैटेलाइट उसका भी और उसकी हाथ में जो घड़ी रहती है उसका भी एक्यूरेट टाइम यहाँ तक बता देता है। इतना मतलब एक्यूरेट पिक रहता है उसका, मतलब कि कैमरा रहता है और उसका जो सिग्नल रहता है वो सभी कुछ इतनी अच्छी तरह से वो बता देता है। तो फ्रेंड्स इसको हम अच्छी तरह से समझेंगे। जी हाँ, आगे हम आगे चलेंगे तो स्पेस शटल में भी हम जाएंगे अभी, तो अच्छी तरह से समझेंगे। जी हाँ, तो फ्रेंड्स इसके बाद आगे क्या कहता है कि GPS वाज इन्वेंटेड, जी हाँ, GPS was invented by the United States Department on Defense. Its actual name is Navstar. जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारा ये GPS है वो हमारा यूनाइटेड स्टेट्स डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया है। और साथ ही साथ हमारा एक्चुअल नाम अगर हम GPS की बात करें तो नौ स्टार है। जी हाँ फ्रेंड्स, नौ स्टार का मतलब क्या होता है, navigation systems with time and ranging. Friends इस चीज़ को याद रखिएगा। जी हाँ, ये सब पूछा जा सकता है क्योंकि अभी एमसीक्यू टाइप के ही टेस्ट हो रहे हैं कोरोना की वजह से। तो फ्रेंड्स ये सारे चीज़ आपको बहुत काम आएंगे। तो friends navigation systems with time and ranging, मतलब कि फ्रेंड्स नेविगेशन यानी किसी भी चीज़ का नेविगेट यानी पता लगाना किसकी सापेक्ष में, तो फ्रेंड्स टाइम एंड रेंजिंग मतलब कि जैसे कि अगर मेरा कोई सिग्नल गया तो सैटेलाइट के पास मैं भेजूंगा, अगर मेरे को मैं जहाँ पर हूँ मैं लोकेशन ऑन किया और मेरा लोकेशन मैं पहले सैटेलाइट को भेजा, उस सैटेलाइट के हिसाब से वो हमें फिर से रेंज करेगा और वो कितने टाइम में रेंज किया उसके आधार पर हमें यहाँ पर उसका लोकेशन देता है हमारा कि हम कहाँ पर हैं। तो फ्रेंड्स ये इसका पूरा सिस्टम के आधार पर इसका नाम रखा गया था, लेकिन फ्रेंड्स ये नाम कुछ लंबा होने के कारण इसीलिए इसको शॉर्ट फॉर्म में डाला गया GPS। और फ्रेंड्स इसके बाद हम बात करें कि इसका जो इन्वेंट हुआ था, मतलब कि पूरा ऑपरेशन जब ऑपरेशनल इसका तैयार हुआ था, लिखा है कि this system becomes full operational is 1994, मतलब कि 1994 में इसका पूरा ऑपरेशनल ये तैयार हो गया था अच्छी तरह से और इसको लॉन्च कर दिया गया था। तो फ्रेंड्स इसके बाद आगे देखते हैं। जी हाँ, यहाँ पर फ्रेंड्स आगे लिखा है गो टू स्पेस, मतलब फ्रेंड्स कि अब यहाँ से हम चाहें तो जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं स्पेस में और थोड़ा वहाँ से सीखते हैं, जानकारी लेते हैं क्या कुछ है, किस तरह से वर्क करता है। जी हाँ, तो फ्रेंड्स बेसिकली ऐसा कुछ हमारा अर्थ होता है। जी हाँ, तो आपको भी पता होगा और मुझे भी पता ही है। तो फ्रेंड्स इसको हम अब समझते हैं कि इसमें कहाँ कहाँ पे सैटेलाइट आई होती हैं। इससे पहले मैं फ्रेंड्स आपको बताना चाहूँगा कि हमारा ब्रह्मांड यानी कि पूरा मैं कहूँ, सॉरी ब्रह्मांड नहीं, हमारा मैं कहूँ कि पूरा जो सोलर सिस्टम है वो किस तरह से यहाँ पर वर्क करता है, क्या है। तो इसको मैं जूम आउट करूँगा थोड़ा सा। जी हाँ, मैं जूम आउट करके आपको बताना चाहूँगा। इसमें दो मिनट, यहाँ से सिस्टम दिया है, यहाँ से हम सीधा जूम आउट कर सकते हैं सोलर सिस्टम देखने के लिए। जी हाँ, ये देख सकते हो फ्रेंड्स, ये पूरा टोटली जो आप देख रहे हो इस समय, ये पूरा हमारा क्या है, सोलर सिस्टम है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा था कि एक्चुअल टाइम दे सकता है, तो यहाँ पर ऊपर आपको देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पर टाइम भी दिख रहा होगा विथ डेट के साथ। जी हाँ, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ तो फ्रेंड्स बेसिकली डिज़ाइन किया गया है नासा की तरफ से। जी हाँ, नासा डिज़ाइन करके दी है कि आप जो भी हमारे स्टूडेंट हैं वो हमारे स्टडी कर पाए, बेसिकली जो भी हमारा सौरमंडल है, जो भी हमारा सोलर सिस्टम है, उसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी ले पाए। तो फ्रेंड्स हमें बेसिकली जानना है अर्थ के बारे में। जी हाँ, तो फ्रेंड्स अर्थ को जानने के लिए हम अर्थ के पास जाएंगे। फ्रेंड्स अर्थ हमारा यहाँ पर देख सकते हो दिया है, ये हमारा अर्थ है। फ्रेंड्स अर्थ को जाने के बाद हम यहाँ पर इसको जूम कर देते हैं, थोड़ा अर्थ अच्छी तरह से हमें दिख पाए। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हो ये अर्थ है और अर्थ के बारे में यहाँ पर थोड़ी बेसिकली जानकारी दी हुई है। जी हाँ, तो फ्रेंड्स अर्थ में होते हैं totally thirty six three three hundred sixty five days. जी हाँ, और इसके बाद ए यू क्या है फ्रेंड्स, उसका डिस्टेंस फ्रॉम सन है। जी हाँ फ्रेंड्स, मतलब कि जो हमारा सन है यानी सूर्य से पृथ्वी की डिस्टेंस ए यू जितनी होती है। ए यू क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर बताया गया है, एक्सप्लेन किया गया है कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। जी हाँ, ए यू का मतलब होता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जो हमारा यहाँ पर डिस्टेंस मेजरमेंट करने के लिए यहाँ पर यूज़ किया गया है इसके अंदर। और फ्रेंड्स बेसिकली बात की जाए तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहूँगा, आप भी इसके अंदर अगर ज़्यादा स्टडी करना चाहते हो तो इस वेबसाइट का यूज़ करके आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स देख सकते हो बेसिकली फ्रेंड्स पहले हम इसमें इंडिया देख लेते हैं कि कहाँ पर अंधेरा हो रहा है। तो फ्रेंड्स इंडिया देखने के लिए मैं थोड़ा सा इसमें एच डी में कर देता हूँ कि जिससे हमें ये अच्छी तरह से दिखे, कि जिससे हम इंडिया खोज पाए। ये रात का जो यहाँ पर सीन है वो हट जाएगा। बेसिकली मैं अभी आठ बज गया तो जाहिर तौर पर ये रात हो ही चुका होगा, तो इंडिया नहीं दिखेगी। जी हाँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा फ्रेंड्स, ज़्यादा कुछ नहीं, क्योंकि नेट पे चल रहा है बेसिकली। जी हाँ, देख सकते हो फ्रेंड्स अभी ये हट गया है। तो फ्रेंड्स हम थोड़ा इंडिया देख लेते हैं इसमें कि जिससे आपको अच्छी तरह से ओवरऑल क्लियर हो जाए थोड़ा सा। जी हाँ, दो मिनट खाली।
जस्ट टू मिनट्स। जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, ये हमारा यहाँ पर इंडिया है। ये बेसिकली ये पार्ट देख सकते हो, यहाँ पर श्रीलंका, यहाँ पर जम्मू कश्मीर, इधर गुजरात आता है। तो फ्रेंड्स ये पूरा पार्ट यहाँ पर देख सकते हो, ये इंडिया का नक्शा यहाँ पर मैं यहाँ पर दिखा पा रहा हूँ, आपको शो कर पा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स अब इसके बाद हमारा मेन बात था जो सैटेलाइट। तो फ्रेंड्स सैटेलाइट यहाँ पर कहें तो पृथ्वी की ऑर्बिट में घूमते हैं। जी हाँ, मतलब कि पृथ्वी के राउंड शेप में, इनके चारों तरफ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा पहला सैटेलाइट यहाँ पर जो दिख रहा है ये रहा फ्रेंड्स हमारा कौन सा, ये ह्यूबेल। जी हाँ फ्रेंड्स, ह्यूबेल कौन सा सैटेलाइट है? यही सैटेलाइट है फ्रेंड्स जो हमें यहाँ पर लोकेशन, वेदर और अनदर जो भी हमारे कहूँ तो हमारा लोकेशन बताने का काम, रात रात हो या फिर दिन हो उसका जानकारी, टाइम, डिस्टेंस, तो फ्रेंड्स ये सारा जानकारी देने का काम इस तरह के टोटली टोटली थर्टी टू सैटेलाइट्स हमें यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। जी हाँ, और बेसिकली देखा जाए तो ट्वेंटी फोर सैटेलाइट्स ही वर्क करते हैं। जी हाँ, वो भी वर्क करते हैं, मतलब कि thirty thirty three satellites all over work तो करते ही हैं। जी हाँ, थर्टी थ्री सैटेलाइट्स पूरे के पूरे तो वर्क करते ही हैं, लेकिन उनमें से हमारा जो यहाँ पर है चौबीस सैटेलाइट वो हमारे बहुत काम के हैं, जो चौबीसों घंटे वर्क करते हैं। तो फ्रेंड्स ये इसके बारे में थोड़ा जानकारी लेंगे, सैटेलाइट को मैं दिखाना चाहूँगा। जी हाँ, तो ये भी थोड़ा सा लोड ले रहा है, थोड़ा सा नेट मेरा स्लो चलेगा। जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हो बेसिकली ये भी जो सैटेलाइट है वो नासा ने ही डिजाइन किया है। देख सकते हो यहाँ पर लिखा है, थोड़ा सा जूम करना चाहूँगा मैं, यहाँ पे ज़्यादा जूम हो गया, दो मिनट, जस्ट टू मिनट्स। जी हाँ फ्रेंड्स, इसको मैं हटा देता हूँ। जी हाँ, तो फ्रेंड्स ये देख सकते हो इधर लिखा है कि नासा, और फ्रेंड्स ये जो देख सकते हो एंटीना टाइप है, तो इसी से वो रेस निकलती हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, वही रेस जाती हैं सीधा, इसके बाद पृथ्वी में ट्रांसफ़र होती हैं, निकलती हैं और हमें जाकर के हमारे फ़ोन के सिग्नल से जाकर के मैच करती हैं, और हम भी जो डाटा भेजते हैं यहाँ पर आता है, इसमें सर्च करता है हमारा लोकेशन इसी सैटेलाइट की मदद से। ऐसी ही कुछ टोटली ट्वेंटी फोर सैटेलाइट्स होती है जिनकी मदद से हमें हमारा डायरेक्शन, लोकेशन सब कुछ हमें पता चलता है। और फ्रेंड्स यहाँ पर लगा रहता है ये सोलर पैनल है जो सूर्य की किरण की मदद से, जी हाँ, ये चार्ज होता है, चलता है, वर्क करता है पूरी तरह से। जी हाँ फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स इसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा, जी हाँ, फिर से सोलर पैनल में आ गए, सोलर मंडल में आ गए, सोलर मंडल में आ गए, फिर से अर्थ पे जाना पड़ेगा। दूसरी एक, एक और सैटेलाइट आपको बतानी है, वो मेन है थोड़ी सी। जी हाँ, जो सारे सैटेलाइट को एक साथ लेकर के चलती है, मतलब कि मेन सैटेलाइट जिसे कहा जाए। तो फ्रेंड्स वो हमारी यहाँ पर है, जी हाँ, ये रही I S S. जी हाँ, मतलब कि फ्रेंड्स हमारा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जिसे हम कहते हैं वो सैटेलाइट, उसको हम थोड़ा देख लें, बहुत ही बड़ी आती है, मतलब सारे सैटेलाइटों के मुकाबले में यह बड़ी सैटेलाइट गिनी जाती है। किस तरह से होती है फ्रेंड्स ये भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। मानता हूँ वीडियो बड़ी बन रही है, लेकिन फ्रेंड्स नॉलेज बहुत है इसके अंदर, ऐसा कहा जा सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये सैटेलाइट जब हम लोगों ने लॉन्च किया था तो ये फ्रेंड्स लॉन्च हुई थी ट्वेंटी नवंबर नाइनटीन नाइन्टी एट को। जी हाँ, और फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो इस सैटेलाइट का कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। सारे सारे सैटेलाइट्स के मुकाबले सबसे बड़ा स्ट्रक्चर इसको दिया गया है, क्योंकि फ्रेंड्स जो भी हमारे एस्ट्रोनॉट आते हैं ऊपर स्पेस में सर्च करने के लिए, रिसर्च रिसर्च करने के लिए, तो फ्रेंड्स वो इसके अंदर ही यहाँ पर रुक सकते हैं, इतना बड़ा सैटेलाइट रहता है। जी हाँ, इसको थोड़ा मैं जूम करना चाहूँगा फिलहाल।
लोड हो रहा है, जूम नहीं हो रहा है, थोड़ा लोडिंग में ले रहा है टाइम। समझ लेते हैं बेसिकली इसके स्ट्रक्चर। और फ्रेंड्स इसके देख सकते हैं यहाँ पर ये सारे सोलर पैनल लगाए हुए हैं, इतने सारे। इस सारे सैटेलाइट को चलाने के लिए जितनी बड़ी चीज़ है उतना बड़ा चीज़ को चलाने के लिए उतनी मात्रा में इसको एनर्जी भी चाहिए, तो इसीलिए इतने सारे यहाँ पर इसके सारे लगाए गए हैं बेसिकली सोलर पैनल्स। जी हाँ, तो फ्रेंड्स ये बेसिकली स्ट्रक्चर था हमारा यहाँ पर सैटेलाइट्स का, और इन सारे सैटेलाइट्स का क्या वर्क है, किस तरह से यहाँ पर स्पेस में रहता है, मैंने सब कुछ ओवरऑल आपको कोशिश किया है अपनी तरफ से बताने के लिए। और बेसिकली और आपको कोई नॉलेज चाहिए तो आप इस वेबसाइट को विजिट भी कर सकते हो। जी हाँ, तो चलिए फ्रेंड्स फिलहाल के लिए इसको अब यहीं पर रखते हैं। जी हाँ, अब इस इसको हम यहीं पर रखते हैं। अब चलते हैं अपने हम ग्राउंड पर आगे चलते हैं। जी हाँ, तो फ्रेंड्स हमारा इसके बाद क्या कहते हैं थोड़ा बेसिकली जान लेते हैं। मैंने जिस तरह से बताया आपको कि 24 सैटेलाइट जो वर्क करते हैं वो, और उसके बाद फ्रेंड्स टोटली हमारा यहाँ पर 32 सैटेलाइट, सॉरी यहाँ पर मैंने 33 बोल दिया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर टोटल 32 सैटेलाइट्स का जो यहाँ पर कॉम्बिनेशन है पूरा सेटअप इस तरह से कुछ तैयार किया जाता है। और इसकी ऑर्बिट्स की मैं बात करूँ तो यह छः ऑर्बिट्स में यहाँ पर घूमते हैं। जी हाँ, और टोटली फोर सैटेलाइट्स सैटेलाइट्स जो रहते हैं ईच प्लेसेस, मतलब कि कोई भी एक प्लेस को यहाँ पर बताने के लिए यहाँ पर मतलब मैक्सिमम से मैक्सिमम चार सैटेलाइट का यूज़ में लिया जाता है। फ्रेंड्स किस तरह से चार सैटेलाइट यूज़ में लिए जाते हैं ये मैं आपको अब नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और फ्रेंड्स इसके बेसिकली रूल समझ लेते हैं और कौन कौन से हैं। जी हाँ, मतलब कि बेसिकली डिटेल्स और हम समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो कि इसका जो यहाँ पर लिखा है, जी हाँ, मतलब कि twenty thousand two hundred kilometre altitudes. जी हाँ फ्रेंड्स, मतलब कि ये जो इसका डिस्टेंस अल्टीट्यूड बताया है, मतलब कि ये पृथ्वी से, मतलब कि पृथ्वी से ये जो सैटेलाइट का जो डिस्टेंस रहता है ये हमारा twenty thousand two hundred kilometre रहता है। और फ्रेंड्स यहाँ पर ये सारे मैंने डिटेल्स इसको यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं कि आपको कभी भी पढ़ने में आसानी हो। जी हाँ, और फ्रेंड्स यहाँ पर बात करूँ तो 55 डिग्रीज इंक्लाइंड रहता है, मतलब कि फ्रेंड्स जो है हमारी सैटेलाइट रहती है वो सीधी नहीं रहती, थोड़ी इंक्लाइंड रहती है कि जिससे वह आसानी पूर्वक देख सके चारों बाजू को। जी हाँ, मतलब कि चारों साइड को आसानी पूर्वक घूम के देख सके। अगर सीधी रहेगी तो इसको रेस भेजने में भी दिक्कत होगा। तो फ्रेंड्स इसीलिए 55 डिग्री इंक्लाइंड में रखी जाती है। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये टोटली इसका यहाँ पर कहूँ तो ये इसके पूरे बेसिक बेसिक तौर पर मैं कहूँ तो ये इसके जानकारियाँ थी जो मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड की। और इसके बाद हमारा इसके ही तौर पर किस तरह से सर्वे किया जाता है और साथ ही साथ इसका लोकेशन किस तरह से निकाला जाता है, हम ये चीज़ नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फ्रेंड्स आज की वीडियो हम यहीं तक रखते हैं। आई होप आज की वीडियो में आपको अच्छी तरह से मज़ा आया होगा। और फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट में जरूर हमें बताइएगा। और साथ ही साथ आज की वीडियो का रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट हो, कुछ पूछना हो तो आप मुझे सीधा कमेंट कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। और फ्रेंड्स आज का वीडियो आपने देखा है इसके लिए thank you so much for watching my video. तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and good bye.